नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में ssc gd 2024 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के ऊपर हम बात करने वाले हैं। मेरी तबीयत खराब थी, इसी वजह से आपके लिए मैं वीडियो लेकर नहीं आ पाया था, बट आज के इस वीडियो में आपके हर एक डाउट का जवाब मैं आपको देने वाला हूं। आज हम बात करने वाले हैं फिजिकल डेट को लेकर, आपकी nodal force कौन सी है उसको लेकर हम बात करेंगे, फाइनल कट ऑफ के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, साथ में RFID chip से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के ऊपर भी हम बात करने वाले हैं। सो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम यहाँ पर बात करने वाले हैं फिजिकल डेट को लेकर, क्योंकि फिजिकल डेट को लेकर बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं कि आपका जो फिजिकल है वो किस मंथ तक कंडक्ट करवाया जा सकता है, किस डेट तक आपका जो फिजिकल है वो यहाँ पर ऑर्गेनाइज करवाया जा सकता है। साथ में nodal force को लेकर भी आपके बहुत सारे डाउट आ रहे हैं कि सर डिफरेंट डिफरेंट लोग जो हैं वो nodal force अलग-अलग बता रहे हैं, ऐसे में हमारी जो nodal force है वो कौन सी है। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे फिजिकल डेट के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे nodal force के बारे में। सो, अगर हम फिजिकल डेट के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि जो आपका रिजल्ट का राइट अप आया था उसका पैरा नंबर 15 के अंदर कहा गया था कि आपकी जो फाइनल आंसर की है वो आप 10/7/2024 से लेकर 24/7/2024 तक आप अपने डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू अपना रोल नंबर और पासवर्ड डालकर लिंक के जरिए, और उसको आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि आपका जो फिजिकल है वो अब 24/7/2024 से पहले कंडक्ट नहीं करवाया जा सकता। लेकिन देखिए यहाँ पर फिजिकल जो है वो ये जो आपकी आंसर की है वो लास्ट कब तक डाउनलोड की जाएगी इसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। आपका फिजिकल कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा ये डिपेंड करेगा आपकी nodal force के ऊपर कि आपकी जो nodal force है वो सिलेक्ट हुई है या नहीं है, आपकी जो nodal force है वो फिजिकल लेने के लिए रेडी है या नहीं है। अब यहाँ पर जो आपकी की थी ये तो उन्होंने आउट कर दी है, अब जिसको भी देखनी है वो 10 को भी देख लेगा, 11 को देख लेगा, 12 को देख ले, 15 को देख ले, 18 को देख ले भाई। So hard and fast rule नहीं है कि 24 से पहले फिजिकल कंडक्ट नहीं करवाया जा सकता। ये डिपेंड करेगा आपकी जो फोर्स है क्या वो रेडी है आपका फिजिकल लेने के लिए। अब अगर हम बात करते हैं nodal force के लिए कि आपकी nodal force है कौन सी और क्या आपकी वो नि-, अ, फो-, फिजिकल लेने के लिए रेडी है अभी या नहीं है, और आपका फिजिकल कब तक कंडक्ट करवाया जा सकता है। सो अगर मैं nodal force की यहाँ पर बात करूं तो इसका जो राइट अप था रिजल्ट का, उसके पैरा नंबर 13 के अंदर आपने देखा होगा कि call letter to the candidate short listed for PST PET आपकी ये इशू करेगी, will be issued by the nodal CAPF that is CRPF। अब यहां से ही एक ये जो है वो डाउट क्रिएट हो गया है, क्योंकि कुछ लोगों का कहना है कि आईटीबीपी जो है वो आपकी nodal force है और कुछ लोगों का कहना है कि सीआरपीएफ जो है वो आपकी यहाँ पर nodal force है। अब आप इस चीज़ को एक तर-, इस तरीके से समझिएगा कि आप किसी होटल में जाते हैं या फिर आप कहीं पर, अ, मूवी के अंदर आप जाते हैं तो आप एक जगह पर तो क्या करवाते हैं, कैश से टिकट लेते हैं, कैश से आप टिकट लेते हैं, ठीक है, टिकट ले लेते हैं और दूसरी जगह आप टिकट को चेक करवाते हैं और वो फिर आपको सीट बताता है कि आपको कौन सी सीट के ऊपर बैठना है। एक पिक्चर आप देखने जाते हैं, मूवी देखने जाते हैं, तो सेम चीज़ को आप ऐसे समझिएगा, आईटीबीपी जो है ये आपका फर्स्ट है, यानी कि कैश से जो टिकट लेते हैं वो है, यानी कि ये आपकी जो फोर्स है जो आपका क्या कंडक्ट करवाएगी, फिजिकल आपका जो कंडक्ट करवाएगी उसको यहाँ पर क्या करेगी, सिलेक्ट करेगी। अब उसका काम इतना ही है, आप सभी लोगों को पता है कि आपकी जो तीन एजेंसी हैं वो यहाँ पर शॉर्टलिस्ट की गई हैं। अब ये तीन एजेंसियां क्या करेंगी, इन तीन एजेंसियों को यहाँ पर मौका दिया जाएगा कि भाई जो, अ, सारे तरीके से जो आप रूल एंड रेगुलेशन क्राइटेरिया पूरी कर रहे हैं उनमें से किसी एक को सिलेक्ट करके आपके फिजिकल के लिए उसको सिलेक्ट कर लिया जाएगा। अब इसको सिलेक्ट कौन करेगा, इसको सिलेक्ट करेगा आईटीबीपी आपका यहाँ पर, ठीक है। सो आईटीबीपी का काम यहाँ पर क्या है, आईटीबीपी का काम है to select, to select force, ठीक है, to select force to conduct physical, to conduct physical, ठीक है। सो आईटीबीपी का काम है कि वो सिलेक्ट करेगी फोर्स को जो आपके फिजिकल को कंडक्ट करवाएगी। अब सीआरपीएफ का क्या काम है, सीआरपीएफ का जैसा मैंने बताया टिकट ले ली और चेकिंग आपकी की जाती है दूसरी जगह पे, तो सीआरपीएफ को अब यहां पर इसको सिलेक्ट करने के बाद आईटीबीपी हैंड ओवर कर देगी। क्या कर देगी, हैंड ओवर कर देगी सारी चीजें किसको, सीआरपीएफ को। अब उसके बाद आपके जो एडमिट कार्ड्स हैं, जो फिजिकल के जो भी आपके रूल, जो भी आगे गाइडलाइंस हैं, जो भी चीजें हैं वो सारी फिर कौन इशू करेगा, सीआरपीएफ। तो सेम चीजें समझ में आ गई, आपने टिकट ले ली, उसके बाद आप ऊपर चले गए तो टिकट काउंटर वाले का कोई काम नहीं होता, उसने वो टिकट आपको सौंप दी है टिकट चेकर को। सो यहां पर सीआरपीएफ टिकट चेकर है, ये टिकट काटने वाला है। तो इस तरह से आईटीबीपी भी आपकी फोर्स है, लेकिन वो सिलेक्ट करेगी। सीआरपीएफ आपकी फिजिकल कंडक्ट करवाने के बाद का जो प्रोसेस होगी उसकी फोर्स है, और बाकी का जो सारा प्रोसेस है वो यहां पर सीआरपीएफ देखेगी। अब समझ में आ गया होगा कि आपकी nodal force सीआरपीएफ भी है और आईटीबीपी भी आपकी यहां पर है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद बात कर लेते हैं एक बार आपकी फिजिकल डेट को लेकर कि भाई आपकी जो फिजिकल है वो कब तक कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। तो देखिए आपकी जो nodal force है इसका जो सिलेक्शन है वो भी प्रोसेस चल रहा है और ऐसे में अभी इसके अंदर टाइम लगने वाला है, तो आप मानकर चल सकते हैं मिड ऑफ अगस्त, ठीक है, मिड ऑफ अगस्त के आसपास आपके जो फिजिकल है वो यहाँ पर कंडक्ट करवाए जा सकते हैं। आपकी जो कंडक्ट है वो आप मानकर चलिए कि 10 से 15 अगस्त के आसपास आपके जो है वो यहाँ पर करवा दिए जाएंगे, लेकिन 15 अगस्त आएगा या तो इसके बाद होंगे या फिर इससे पहले ही आपके कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। ये दोनों ही क्राइटेरिया यहाँ पर होने वाले हैं। 15 अगस्त के आसपास आपके जो फिजिकल है वो बीच में नहीं लगाए जाएंगे क्योंकि सारी जो फोर्सेज हैं वो इसके अंदर बिजी हो जाती हैं। सो इसलिए एक चांस ये भी है कि आपका जो, अ, फिजिकल है वो 15 अगस्त के बाद ही आपके कंडक्ट यहाँ पर करवाए जाए, क्योंकि अभी, अ, सीआरपीएफ के अपने भी कुछ चल रहे हैं, अ, जो है फिजिकल्स वगैरह चल रहे हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली 15 अगस्त के बाद ही आपका जो फिजिकल है वो यहाँ पर कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। सो आपके पास अभी टाइम है, आप तैयारी करते रहिए। लेकिन अगर nodal force का सिलेक्शन हो जाता है जिस समय से अगर फास्ट, फास्ट काम चल रहा है और जल्दी से जल्दी अगर ये सारा प्रोसेस को कंप्लीट कर दे तो हो सकता है कि ये जुलाई के एंड में या फर्स्ट वीक के अंदर अंदर आपके जो है फिजिकल ले ले, बट ऐसा पॉसिबल नहीं लग रहा है। सो आफ्टर 15 अगस्त, 15 अगस्त के बाद ही आपके जो, अ, फिजिकल है वो यहाँ पर कंडक्ट करवाए जाएंगे, ऐसी पूरी पूरी संभावना यहाँ पर नजर आ रही है। ठीक है, चलिए अब आगे हम बात करते हैं इसके बाद फाइनल कट ऑफ और RFID chip से रिलेटेड अपडेट के ऊपर। सो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे RFID chip update के बारे में कि RFID chip से रिलेटेड कुछ अपडेट्स हैं, यानी कुछ क्वेश्चंस हैं कि RFID chip के अंदर वेट कितना होता है, RFID chip काम कैसे करती है और disadvantage of RFID chip क्या है। ठीक है, चलिए सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ पर बात बताते हैं RFID chip के वेट को लेकर कि RFID chip के अंदर वेट कितना होता है, तो इसके अंदर 5 ग्राम के लगभग 5 ग्राम या इससे भी कम वजन आपको देखने को मिलता है। ये सिंपल एक हल्की सी चिप होती है और इसके अंदर एक प्लास्टिक के कवर में होती है, जो 5 ग्राम के लगभग लगभग इसके अंदर आपको वजन देखने को मिलेगा। अब ये है RFID chip, आप यहाँ से देख सकते हैं ये RFID chip है। ठीक है, इसको आप RFID chip या फिर RFID tag यहाँ पर आप बोल सकते हैं। अब ये पूरा एक प्लास्टिक है, लाइट प्लास्टिक जिसको बोलते हैं, और इसके अंदर एक छोटी सी चिप लगी हुई है जिसको आप यहाँ पर टैग या फिर आप इसको बोलते हैं, अ, ट्रांसमीटर आप इसको बोल सकते हैं। ठीक है, ट्रांसमीटर आप इसको बोल सकते हैं यहाँ पर। तो ये बिल्कुल है, इसके अंदर, अ, 2.5 ग्राम के लगभग या कई कई जगह तो ये चिप आजकल इतनी एडवांस बना दी हैं कि 0.1 ग्राम के अंदर तक भी इसके अंदर वजन जो होता है, बहुत लाइट वेट इसके अंदर वजन आपको देखने को मिलता है। ठीक है, सो ये आपकी RFID chip होती है। एक बार आप देख लीजिए कि RFID chip है वो आपकी कैसी नजर आती है। तो ये RFID chip है। अब अगर हम बात करें RFID chip की वर्किंग क्या है, काम कैसे करता है, तो देखिए इस चीज़ को आप यहाँ से समझिएगा। ये आप रनिंग यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है, ये आपके रनिंग कर रहे हैं, आपके पैर के ऊपर चिप यहाँ पर लगी हुई है। अब यहाँ से, ठीक है, जैसे ही आप यहां पर आते हो, आप यहां खड़े हो, मान लो इस पोजीशन के ऊपर आप यहां पर खड़े हुए हो। अब आप यहां पर खड़े हुए हो, अब आपके पैर के ऊपर जो लगा हुआ है वो है टैग या फिर आपका ट्रांसमीटर, ठीक है, टैग या ट्रांसमीटर। अब यहां पे ये जो लगे हुए हैं, अब आपके यहां पर ये जो लगे हुए हैं, ये वाले, ये वाले, ये वाले जो लगे हुए हैं, ये क्या है, ये है आपके रिसीवर, ये है आपके रिसीवर। जैसे ही आप यहां से खड़े हुए, जैसे ही आपने यहां से रनिंग स्टार्ट करने के लिए इसको क्रॉस किया, आपके पैर के ऊपर जो टैग लगा हुआ है वो सिग्नल ट्रांसमिट करेगा, ये रिसीवर यहां से इसको रिसीव करेगा, इस कंप्यूटर के ऊपर आपका जो टाइम है वो यहां पर इस मशीन पे आएगा और ये मशीन जुड़ी हुई है इस कंप्यूटर से, और इस कंप्यूटर के ऊपर आपका जो टाइम है वो यहां पर क्या हो जाएगा, कैलकुलेट हो जाएगा। अब यहां पर क्या होगा, आपका ये राउंड है, अब आपने ऐसे राउंड कंप्लीट किया, कंप्लीट किया, कंप्लीट किया, जैसे ही आप फिनिश के ऊपर आते हैं वापस से ये टैग और रिसीवर आपस में इस कंप्यूटर के ऊपर भेजेगा और ये इसको इस कंप्यू-, इस कंप्यूटर पे भेज देगा और यहाँ पर टाइम आ जाएगा कि आपने zero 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 से इसको स्टार्ट किया था और अब आपने टाइम लिया है zero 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 one zero six, यहाँ पर लैप 1 आ जाएगा, मतलब कि फर्स्ट राउंड में आपने इतना टाइम लिया है। जैसे ही आप दोबारा से रिसीवर को क्रॉस करेंगे, दोबारा आपका टाइम चल जाएगा zero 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 one zero six से दोबारा आपका स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपने नेक्स्ट राउंड लिया zero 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 five zero seven, फिर ये वाला जो आपका टाइम है ये रिकॉर्ड हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर आपको हो जाएगा। अब आपका जो राउंड है ये यहाँ पर देखिए, ये जो आपका राउंड है ये राउंड कितने एम एम का मान मीटर का मान लो, ये हजार मीटर का आपका राउंड है। अब आपको इसके मान लो पांच चक्कर काटने, पांच जो है वो चक्कर आपको यहाँ पर काटने हैं। अब यहाँ पर एक चक्कर आपने कितनी देर में पूरा किया, क्योंकि उसके ऊपर टाइम है, फिर आपको पता लग जाएगा दो चक्कर कितने में पूरा किया, तीन चक्कर कितने में। अब वहां पर डिस्टेंस मेजर नहीं हो रही है कि आपने कितना टाइम में कितने डिस्टेंस कवर की, क्योंकि वहां पर फिक्स है कि भाई एक कैंडिडेट जो है वो फाइव चक्कर या फाइव जो राउंड है वो यहां पर काटेगा। अब अगर आपने पांच राउंड काटे हैं तो उन पांच राउंड का आएगा lap one, lap two, lap three, lap four और लैप फाइव। जो भी कैंडिडेट लैप पांच तक नहीं पहुंचेगा इसका मतलब वो डिस्क्वालीफाई हो गया है, और जो पहुंच जाएगा इसका मतलब उसने पूरा कर लिया। अब अगर पूरा कर लिया तो फिर उसका टाइम यहां पर चेक किया जाएगा क्या वो पर्टिकुलर टाइम के अंदर कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब नेक्स्ट सवाल था डिसएडवांटेज यहां पर क्या है। अब मान लीजिए सपोज एक एग्जाम्पल है कि आपको पच्चीस मिनट के अंदर, पच्चीस मिनट के अंदर पांच राउंड, पांच राउंड जो है वो यहां पर कंप्लीट करने हैं, ठीक है। अब आप यहां पर ये फिनिश लाइन यहां पर शुरू हो रही है जो मैंने आपका कलर कर दिया, ठीक है, ये फिनिश लाइन आपकी और ये आपका टैग है, ठीक है। अब आपका मान लो पूरा आप पहुंचे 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 यहां तक आप पहुंच गए और इस टैग पर पैर रखने से पहले, इस पर पैर रखने से पहले 25.01 एक सेकंड हो गया, तो इस जीरो वन सेकंड की वजह से भी आप क्या हो जाएंगे, डिस्क्वालीफाई यहां पर आप हो जाएंगे। पहले क्या होता था कि अगर आपने 25.1 या 2 पे भी पहुंचे ना तो भी एनालॉग होता था, आपको पास कर दिया करते थे। अब अगर आपका 25.01 भी हो गया या 001 भी हो गया तो भी आपको यहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये डिसएडवांटेज है। सो ऐसे में आप सभी की प्रैक्टिस ये होनी चाहिए कि आपका जो निर्धारित मान लो 25 मिनट समय है आपका, तो आपको 24 मिनट 50 सेकंड के ऊपर ही अपना जो रेस है वो यहाँ पर कंप्लीट कर लेनी चाहिए, या 55 सेकंड के ऊपर आपकी रेस कंप्लीट कर लेनी चाहिए। सेकंड मिली सेकंड का भी हिसाब यहाँ पर रहेगा और इसी के ऊपर ही डिस्क्वालीफाई इस बार यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। सेकंड, अब आपको प्रैक्टिस करनी है तो आपका जो पैर है इसके ऊपर आप कोई रुमाल बांधकर अपनी प्रैक्टिस यहाँ पर कीजिएगा, ताकि आपको जो RFID chip बांधी जाए उसके बाद आपको अजक ना आए, उसकी आपको कोई भी इरिटेशन ना हो और आपको आदत रहे कि आपके पैर के ऊपर कोई चिप जो है वो यहाँ पर बांधी जाएगी, ठीक है। सो यही कुछ बड़े अपडेट्स थे, कुछ बड़े सवाल थे। होप सो आपके सारे सवालों के जवाब जो है वो मैंने यहाँ पर आपको दे दिए होंगे, ठीक है। और अब बात करते हैं फाइनली जो था हमारा, अ, फाइनल कट ऑफ को लेकर कि आपकी जो फाइनल कट ऑफ है वो क्या कुछ रहेगी। तो देखिए फाइनल कट ऑफ जो है वो बहुत एक्सपेक्ट से बहुत ज़्यादा हाई गई है, जैसे कि यूपी हो गए, अदर स्टेट्स हो गए, जहाँ 140 के करीब आपकी कट ऑफ गई है। अब ऐसे में आर एफ, Final cut off के हाई जाने के कारण क्या है, इसके तो दो ही रीजन है मेनली तो, कि लेवल ऑफ एग्जाम और दूसरा हार्ड वर्किंग बहुत ज़्यादा हुई है प्रीवियस ईयर को देखते हुए बच्चों की। सो यहाँ पर मेन चीज़ यही है कि कट ऑफ के हाई जाने की। इसके अलावा फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है, मेन रीज़न क्या थे कि इस बार कट ऑफ इतनी हाई गई, पर्टिकुलर स्टेट्स की हाई क्यों गई है, इसके ऊपर एक कंप्लीट डेडिकेटेड वीडियो आपको आजकल में मिल जाएगी, जिसके ऊपर एक पूरा विश्लेषण हम करेंगे। यूपी की 127 कट ऑफ हमने बताई थी, एक सौ, एक सौ उनतीस कट ऑफ हमने बताई थी, प्लस चार करके एक सौ सत्ताईस पच्चीस थी और उससे भी ये 10 नंबर एक्स्ट्रा गई है, तो काफ़ी हाई हमारी एक्सपेक्टेशन थी उससे आई गई है। लेकिन फिर भी फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है उसका एक रफली आइडिया हम यहाँ पर लगाने की जरूर कोशिश करेंगे। सो उसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। बट फिलहाल वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच, नमस्कार। Stay tune, subscribe the channel and press the bell icon for all, uh, the future updates and future related videos. Uh, thank you so much. नमस्कार, जय हिंद।